बढ़ती गर्मी और घटते जल स्तर से राजधानी में जल का संकट हो गया है। जहां एक ओर लोगों को पीने का पानी नहीं मिल पा रहा है, तो वहीं दूसरी ओर लखनऊ जल संस्थान के महाप्रबंधक एस के वर्मा मामले पर जवाब देने से बच रहे हैं। 2017 में अब तक जल स्तर 1 से 2 मीटर नीचे खिसक चुका है। बीते 34 सालों में शहर की जलापूर्ति के लिए लगाए गए ट्यूबवेलों की संख्या 10 गुना तक बढ़ गई है। लखनऊ विश्वविद्यालय भूगर्भ विभाग के विभागाध्यक्ष के के अग्रवाल का कहना है कि अंधाधुंध जल दोहन की वजह से शहर का भूजल स्तर नीचे जा रहा है। इसकी वजह से जमीन धंसने की संभावना हो गई। जल संस्थान लखनऊ से मिले आंकड़ों के अनुसार 1985 में शहर की मांग पूरी करने के लिए केवल 70 ट्यूबवेल लगाए गए थे। उनकी संख्या अब बढ़कर 650 से ज्यादा हो गई है। इसके बाद भी जल संस्थान खुद भी पानी संकट झेल रहा है। इसकी वजह से 16 घंटे तक होने वाली पानी की आपूर्ति में कई रिकॉर्ड गिरावट दर्ज की गई है। आंकड़ों की बात करें तो 2018 में गोमती नदी का जलस्तर न्यूनतम 346.7 फुट रिकॉर्ड हुआ। ऐसे में यह तय है कि भूगर्भ जल का दोहन आने वाले दिनों में और बढ़ जाएगा। ये खतरनाक संकेत है। तो LIVE TODAY लगातार जो अपने जो जागरूकता अभियान चला रहा है और ये अपने दर्शकों से भी अपील करता है कि पानी जो है उसको बर्बाद ना करें, क्योंकि जो LIVE TODAY की जो अपील है लगातार अपने दर्शकों से कि पानी को सेव करें, बर्बाद ना करें जल। जल ही क्यों, बिल्कुल जल ही क्यों, तभी तो कहा जाता है जल है तो कल है। तो इसी मुहिम को लेकर के भूजल दोहन की जो दोहरी मार है इससे भी बचना होगा।
पानी जो है गंदा आता है और मलमही टाइप का आता है पानी, वो साफ़ नहीं आता है। और कभी कभी ऐसा हो जाता है कि बिल्कुल साफ़ आने लगता है, नहीं तो नहीं आता है। कभी कभी गंदा, इतना गंदा पानी आता है कि कुछ कहने को नहीं। और पीने में बहुत दिक्कत होती है कि जब रख देते हैं बाल्टी तब नीचे बैठ जाता है, तब हम लोग पीते हैं।
यहाँ मिनी ट्यूबवेल लगाया हुआ है, जिससे कि हम लोगों को पानी पीने को नहीं मिल पाता, सप्लाई नहीं मिल पाती है, जिससे हम लोगों को कभी-कभी हैंड पाइप से पानी लाना पड़ता है पीने के लिए। नल का पानी जो है वो बहुत ही गंदा आता है, जो किसी योग्य नहीं है, इसलिए बहुत दिक्कत है हम लोगों को। इसलिए कृपया हमारा अनुरोध है कि इसके लिए कुछ किया जाए, जिससे हम लोगों को पानी मिल सके।
आ, दुनिया के दूसरे देशों में और इस देश में भी, अपने प्रदेश में अगर हम देखेंगे तो ये अनुपात बहुत घटता बढ़ता है। उदाहरण के लिए हम यहाँ पे गंगा के जल, गंगा मैदान में हैं, जहाँ पर गंगा की मिट्टी है, और अगर हम लखनऊ शहर को देखें, कानपुर को देखें, तो ये मिट्टी की जो मोटाई है ये कम से कम 1 से 1.5 किलोमीटर है। उत्तर की तरफ जाएंगे तो ये मिट्टी की मोटाई और बढ़ती जाएगी, जैसे जैसे हम कानपुर गंगा की तरफ जाएंगे कम होती है, मतलब इसके नीचे फिर हमको रॉक मिलने लगेगी, चट्टान मिलने लगेगी। तो अगर देखा जाए तो यहाँ पर हमारे पास जल की स्थिति बहुत सारे प्रदेशों से, चाहे वो मध्य प्रदेश हो, चाहे वो तमिलनाडु हो, चाहे कर्नाटक हो, चाहे महाराष्ट्र हो, हमारे पास जल की स्थिति बहुत अच्छी है, इस वजह से क्योंकि हमारे पास जल का अथाह संग्रह हो सकता है इस मैदान की मिट्टी में।
राजधानी में पेयजल की समस्या लगातार बढ़ती चली जा रही है। इसका कारण है कि भूगर्भ का जो जलस्तर है वह नीचे लगातार जा रहा है। जो 10 मीटर पर जो बोरिंग कराई गई थी वो कहीं ना कहीं नीचे चली गई है, जिसके कारण एक से डेढ़ मीटर पानी नीचे आ गया है। और कई क्षेत्रों में, जिसमें रकाबगंज, नखास, आलमबाग, गोमती नगर के कई क्षेत्र शामिल हैं। इस समय हम जो है रकाबगंज के क्षेत्र में हैं, जहाँ पर ये एक मिनी ट्यूबवेल बनाया गया है और लगभग यहाँ के लोगों से जब बात की गई तो पता चला कि पेयजल की अच्छी खासी समस्या है उनके सामने। घर में जो पानी पहुँच पा रहा है वो पूरी तरीके से गंदा आता है, जिसके कारण उनको पीने से लेकर के तमाम जो दिक्कतें होती हैं वो उनको झेलनी पड़ रही है। और एक चीज़ यहाँ पर यह भी चीज़ देखने को मिल रही है, आप भी देख पा रहे होंगे कि किस तरीके से ये इस ट्यूबवेल में गंदगी है, बाउंड्री वाल इसकी पूरी तरीके से ध्वस्त हो चुकी है और जो पूरा परिसर है वो पूरी तरीके से गंदा पड़ा है। कहीं ना कहीं रख रखाव को लेकर के जो बातें साफ सफाई स्वच्छता मिशन अभियान जो तमाम चीज़ें चलती रहीं वो भी कहीं ना कहीं यहाँ पर पूरी तरीके से फेल है। पेयजल की तो समस्या है ही कि वो भूगर्भ जल स्तर लगातार नीचे जा रहा है। अब देखना है कि किस तरीके से अधिकारी इन सब चीज़ों को व्यवस्थित करते हैं और साफ सफाई की जो बात लगातार कही जा रही है उसको किस तरीके से दुरुस्त करते हैं। वीडियो जर्नलिस्ट इस्लाम के साथ आशीष सिंह, LIVE TODAY, लखनऊ।